Realme ने हाल ही में एक अनाउंसमेंट की थी कि अगले साल वो आठ सौ डॉलर का एक फ़ोन लॉन्च करके एक अल्ट्रा फ्लैगशिप स्मार्टफोन की कैटेगरी में एंट्री करेंगे। तो अगर अल्ट्रा फ्लैगशिप कैटेगरी के बारे में अगर ध्यान दें तो कंपनी का जो अगला फ़ोन होगा वो Realme GT 2 Pro होगा, क्योंकि GT अभी GT सीरीज़ इंडिया में लॉन्च हुई थी तो GT 2 Pro Pro series होगी जो एक अल्ट्रा फ्लैगशिप कैटेगरी के डिवाइस में होगी। और अभी हाल ही में कुछ एक न्यूज़ निकल के सामने आई थी और कुछ लीक्स भी बाहर आई थी कि realme अपना एक अपकमिंग फ्लैगशिप फ़ोन को टेस्टिंग शुरू कर चुकी है और ये फ़ोन हमें मार्च, अप्रैल या मई तक, या ये भी कहा जा रहा है कि पहले और सेकंड क्वार्टर में हमें फ़ोन देखने को मिल सकता है, यानी हमारे हाथ पे होगा। कुछ सोर्सेस ये भी बोल रहे हैं कि ये ये वाला फ़ोन मार्च और अप्रैल के महीने में हमें देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं Realme GT 2 Pro के बारे में, क्योंकि इसके कुछ specifications बाहर निकल के सामने आ गए हैं। ये संभवतः specification नहीं कह रहे, कंफर्म स्पेस बाहर निकले हैं एक तरह से। जहाँ तक मैं 91 मोबाइल्स की एक रिपोर्ट निकली थी जिसमें से इस फ़ोन के विस्तृत जानकारी के बारे में बताया, साथ के साथ इसके जो specifications है, जो मेन कोर specifications है, वो बाहर निकल के सामने आ गए हैं। हालांकि इस वाले फ़ोन को लेके कंपनी की अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है, ये केवल सोर्स और लीक्स जो मार्केट में घूम रहे हैं उन्हीं के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वाले फ़ोन की जो लॉन्चिंग होगी वो 2022 के पहले क्वार्टर में हमें देखने को मिल सकती है। और ये डिले भी हो सकता है, क्या पता हो सकता है कि ये मई तक पहुंच जाए, मतलब मई twenty two, twenty twenty twenty, twenty twenty two देखने को मिल सकता है, यानी मई 2022 तक। देखते हैं क्या निकल के सामने आता है, लेकिन ओवरऑल देख के तो यही लगता है कि 800 डॉलर का फ़ोन अगर realme प्लान कर रहा है तो ये एक अल्टीमेट फ्लैगशिप स्मार्टफोन ही होगा। तो बात करेंगे इस वाले फ़ोन के बारे में कि क्या संभवतः specification हमें देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि अंदाज़ा यही लगाया जा रहा है कि अगर 800 डॉलर का फ़ोन होगा तो इसका मतलब कंपनी इस वाले फ़ोन में बहुत कुछ डाल के देने की कोशिश करेगी। मतलब अगर सरल भाषा में यूँ कहो कि जितने भी नंबर्स का गेम होगा वो इस वाले फ़ोन में हमें देखने को मिल सकता है। तो नज़र डालते हैं इसके कुछ अन्य मूलभूत विशेषताओं के बारे में, लेकिन सबसे पहले एक ही विनती है आपसे कि अगर चैनल पर ना हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर देना। Realme GT 2 Pro company का एक अगला अल्टीमेट फ्लैगशिप स्मार्टफोन होगा। अब अगर अल्टीमेट फ्लैगशिप स्मार्टफोन है तो इस वाले फ़ोन में हमें डिस्प्ले, प्रोसेसर, कैमरा, बैटरी और बाकी चीज़ें जो भी एक फ़ोन में फ्लैगशिप लुक या फ्लैगशिप चीज़ें देती है वो सब कुछ देखने को मिल सकता है इसमें।
6.51 इंच की एक फुल क्यू एच डी प्लस एक सैमसंग की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी, जिसमें one two one forty four hertz का एक रिफ्रेश रेट भी होगा। अल्ट्रा फ्लैगशिप है ना, तो रिफ्रेश रेट भी अल्ट्रा फ्लैगशिप होना चाहिए, क्योंकि अभी तक कंपनी ने जितने भी फोन्स लॉन्च किए हैं 90 या 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आए हैं, तो इस वाले फ़ोन में एक हायर रिफ्रेश रेट होगा जो 144 हर्ट्ज के सपोर्ट करेगा। और इसके बाद कलर गैमेट PCI 3 और इसके बाद H D R ten plus certified, क्या पता संभवतः है, क्या पता इसमें 10 बिट वाला डिस्प्ले भी देखने को मिल सकता है। इसके बाद बात करेंगे इसके अल्ट्रा फ्लैगशिप प्रोसेसर के बारे में, क्योंकि हाल ही में जब क्वालकॉम ने अनाउंस किया था 898 प्रोसेसर, और इसके बाद में 8 जनरेशन 1 नाम का नाम भी कहा जा रहा है, ये नाम भी हो सकता है, तो इसमें वही देखने को मिलेगा। एक सिंगल स्टोरेज ऑप्शंस के साथ जहां तक मेरा मानना है लॉन्च होगा, जिसमें ट्वेल्व जी बी रैम होगी और two fifty six G B storage होगा। इसमें आपको L P D D R five, U F S three point one या U F S three point two कुछ भी देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये अल्ट्रा फ्लैगशिप होगा तो इन्हीं दो में से एक के साथ जाएगा पेयर। अब अगर बात करें इसके कैमरा के डिपार्टमेंट के बारे में, क्योंकि अल्ट्रा फ्लैगशिप कैमरा भी होगा, <laughs> आठ सौ डॉलर का फ़ोन है ना, सब कुछ डाल के देने की कोशिश करेंगे। 50 मेगापिक्सल ओ I S के साथ इसमें कैमरा होगा, कस्टम सेंसर होगा, शायद आई थिंक शायद Sony I M X seven double six देखने को मिल सकता है। एक इसमें ultra wide ultra wide sensor होगा जो 12 मेगापिक्सल का आई थिंक होगा। मैं कह रहा हूँ अल्ट्रा फ्लैगशिप है तो बहुत कुछ दो, लेकिन इन्फॉर्मेशन इतनी आई है कि एक 5 मेगापिक्सल का डेल्थ होगा, 50 मेगापिक्सल का ओ I S के साथ प्राइमरी होगा, 12 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड सेंसर होगा, 32 मेगापिक्सल की इसमें सेल्फी होगी, एक सोनी सेंसर के साथ होगी, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी होगी। जहाँ तक फास्ट चार्जिंग की बात करें, क्योंकि कंपनी ने पहले ही कंफर्म कर दिया था कि हम अगले साल जो भी स्मार्टफोन लॉन्च करेंगे फ्लैगशिप में वो 125 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट के साथ होगा, तो इसमें भी वही देखने को मिल सकती है। एंड्रॉयड 12 होगा, realme you आई 3 या 2 यही चीज़ देखने को मिल सकती है। कुछ Price भी इसकी टिप्ड हुई है, कहा जा रहा है कि 45 से पचास हज़ार के बीच में हो सकता है वाला फ़ोन। हालांकि कंपनी ने पहले ही टिप्ट कर, टिप्ट कर दी थी कि हम अट्ठाईस आठ सौ डॉलर का फ़ोन लॉन्च करेंगे, तो मतलब आज के हिसाब से आठ सत्ते छप्पन, मतलब साठ सत्तर हज़ार के आसपास का फ़ोन लॉन्च होगा ये। तो डेफिनेटली मैं एक, एक अगला किलर तो नहीं बोल सकते, लेकिन ये भी किडनी वाली हरकतें ज़रूर कर देंगे। देखते हैं इनका फ्यूचर क्या निकल के सामने आता है। वैसे जहाँ तक मेरा मानना है कि बाकी चीज़ें तो बहुत अच्छी हैं। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आने वाले इस gt 2 Pro के बारे में आपके उच्चतम विचार क्या हैं। मेरे उच्चतम विचार तो अच्छे हैं, बट आपके उच्चतम विचार क्या हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा, थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेटिव जो ज़रूर लगा हो। पसंद आया वीडियो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मेरा नाम है विकास, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and always keep smiling. जय हिंद।